नमस्कार दोस्तों, Electro Technic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है पीके और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हम दो टू वे स्विच को मिलाकर एक intermediate स्विच बना सकते हैं। गाइस, एक्चुअली मैंने एक वीडियो किया था टू वे स्विच के ऊपर, जिसमें मैंने बताया था कि किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे तो पीछे वाले लाइट को ऑफ़ करते जाएंगे और आगे वाले को ऑन करते जाएंगे टू वे स्विच की मदद से। तो उसके नीचे मुझे किसी मेरे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि सर क्या हम दो टू वे स्विच को मिलाकर एक intermediate स्विच बना सकते हैं। तभी मेरे दिमाग में आइडिया आया कि क्यों ना मैं इसके ऊपर एक वीडियो कर दूं ताकि आप सभी को मालूम चल जाए कि हाँ हम बना सकते हैं। और वाकई इस बात से मुझे बहुत ही खुशी होती है कि अगर हम कुछ पुराने चीज़ों को मिलाकर कुछ नया बना सकें, मज़ा आता है। तो चलिएगा इसमें आपको बताता हूँ कि किस तरह से हम दो टू वे स्विच को मिलाकर एक intermediate स्विच बनाएंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, इस काम को करने के लिए आपको चार टू वे स्विच की स्विच की ज़रूरत पड़ेगी। और उससे पहले ये बताना चाहूँगा कि intermediate स्विच का इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है। तो intermediate स्विच का इस्तेमाल वहाँ पे किया जाता है जहाँ पे हमें एक ही लाइट को तीन जगह से ऑपरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। मतलब साफ़ है कि intermediate स्विच की स्विच का उपयोग करके हम एक लाइट को तीन जगह से ऑपरेट कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। इसके लिए हमें चार टू वे स्विच की ज़रूरत पड़ेगी और चारों को कुछ इस तरह से लगाना है कि दो टू वे स्विच को एक जगह लगाना है, एक ही स्थान पे दो टू वे स्विच को, और दो दो टू वे स्विच को अलग-अलग स्थान पे लगाना है, एक को उस साइड में और एक को इस साइड में। और बीच में, बीच वाला जो स्थान होगा हमारा, वहाँ पे दो टू वे स्विच को लगाना। तो गाइस इसकी वायरिंग कनेक्शन किस तरह से होती है ज़रा वो समझ लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने नंबर्स दिए हैं, वन टू थ्री करके नंबर दिए मैंने। ये नंबर्स हमें बताते हैं कि टर्मिनल कौन-कौन से हैं। जैसे टू वे स्विच में क्या होता है, तीन टर्मिनल होता है, तो तीनों के मैंने वन टू थ्री करके टर्मिनल नंबर दिए हैं ताकि आपको समझने में आसानी होगी कि कौन से टर्मिनल से कौन से टर्मिनल में जा रहा है, दूसरे स्विच के कौन से टर्मिनल में वायर जा रहा है। ओके, तो सबसे पहले हमें करना पड़ेगा, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ मैं, ज़्यादा आसानी रहेगी, ज़्यादा इजी रहेगी।
तो मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा कि ये जो दो वायर आप देख रहे हैं, एक है न्यूट्रल और एक है लाइट यानी फेस। तो फेस आएगी और एक पहले वाले टू वे स्विच के मध्य वाले टर्मिनल में यानी बीच वाले टर्मिनल में कनेक्ट हो जाएगी, जिसका नंबर है टू। अब बचा नंबर वन और थ्री। तो नंबर वन वाले टर्मिनल यानी टू वे स्विच के जो ऊपर वाले टर्मिनल से जो वायर जा रही है, वो यहाँ जो दो टू वे स्विच लगे हैं, वहाँ के पहले वाले जो टू वे स्विच हैं, उसके टू नंबर टर्मिनल यानी कि मध्य यानी बीच वाले टर्मिनल में हम इसे कनेक्ट कर देंगे। अब आया तीसरे नंबर यानी तीसरा नंबर का टर्मिनल। तो तीसरे नंबर से एक वायर लेके जाएंगे हम और यहाँ का जो दूसरा वाला टू वे स्विच है उसके बीच वाले यानी नंबर टू वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ कि इसमें हमने पावर दिया। होता ऐसा है टू वे स्विच में कि बीच में एक पत्ती लगी होती है धातु की, जो कि हमेशा किसी न किसी एक टर्मिनल से कनेक्ट रहती है, साइड वाले किसी न किसी एक टर्मिनल से कनेक्ट रहती है। तो मान लो अभी ये थ्री से कनेक्ट है, तो हमारा ये पावर आया और थ्री में चला जाएगा, क्योंकि ये थ्री से कनेक्ट है तो थ्री में जाएगा। अब थ्री वाला टर्मिनल का वायर कहाँ गया है ज़रा वो देखें। तो यहाँ का जो दूसरे टू वे स्विच का जो बीच वाला टर्मिनल है उसमें आ जाएगा। और जैसा कि मैंने अभी अभी बताया कि बीच वाला टर्मिनल से एक धातु हमेशा किसी न किसी टर्मिनल से जुड़ा रहता है। अगर मान लीजिए ये वन से जुड़ा है, सपोज़ कीजिए ये वन से जुड़ा है, तो अभी ये पावर यहाँ से आया, यहाँ से थ्री में आया, थ्री वाले टर्मिनल का वायर आपको यहाँ नंबर टू में आ रहा है, दूसरे वाले टू वे स्विच के नंबर टू वाले टर्मिनल में आ रहा है यानी बीच वाले टर्मिनल में। अब यहाँ से सपोज़ करना है कि मेरा नंबर वन का टर्मिनल में जुड़ा है, ऐसे ये इसमें भी रह सकता है, लेकिन सपोज़ करना है कि इसमें जुड़ा है, तो यहाँ से फिर पावर यहाँ तक आ जाएगा हमारा। अब अगर हमने, अब अगर यहाँ पे सपोज़ कीजिए, सॉरी मैं मिस कर रहा हूँ कुछ, हम्म, तो मान लीजिए यहाँ से टर्मिनल वन में जुड़ा है, तो टर्मिनल वन से कितने वायर आए हैं, कितने वायर निकले हैं, दो वायर, एक तो यहाँ के लिए और दूसरा जो यहाँ के लिए। ओके, तो जो यहाँ आपको यहाँ से जो यहाँ आ रहा है नंबर तीन में, अब अगर हम सपोज़ करें कि इसका जो मध्य बिंदु, इसका जो मध्य टर्मिनल है, बीच वाला टर्मिनल, अगर ये थ्री से जुड़ा है, थ्री से टच के टच कंडीशन में है, ऐसे कंडीशन में है कि थ्री से टच हुआ हुआ है, तो फिर से पावर इसमें चला जाएगा, इस वायर में, बीच वाले टर्मिनल में। और बीच वाले से जो वायर निकला है हमारा, वो कहाँ गया है, वो हमारे लाइट को जा रहा है। तो इस तरह से पावर हमारे लाइट में आ जाएगी। अगर सपोज़ कीजिए इसके उल्टा, इसके विपरीत सपोज कीजिए कि अगर ये थ्री में ना टच रह के अगर ये वन में टच रहे तो क्या होगा। तो होगा यूँ कि ये तो वन में टच हुआ, तो वन वाला वायर आपको इस वाले टू वे स्विच के वन वाले टर्मिनल में आ रहा है और यहाँ से यहाँ आ जाएगा। और ये चूँकि वन में टच है, अभी अभी हमने वन में टच करा था इसको, तो ये थ्री में टच होगा जब ही हमारा पावर फिर से उसमें जाएगा और उसमें से इस वायर में आएगी। इस वायर में आने के बाद हमारा लाइट ग्लो होगा, लाइट जलेगा। तो इस तरह से अगर हमें मान लो यहाँ से ऑन करना है, फिर यहाँ से आके ऑफ़ करना है, फिर यहाँ से ऑन कर देना है, तो हम कैसे करेंगे, हम इसी तरह समझेंगे इसको। अब सपोज़ कीजिए कि ये जो टू वाला टू नंबर का टर्मिनल है वो इससे जुड़ा है वन से, ठीक है। तो वन से पावर इसमें आएगी, ओके। चूँकि इसमें फेस है तो फेस वन से जुड़ा और वन से इसमें आएगा फेस, फिर यहाँ के टू में आया, ठीक है। अब इसको सपोज़ कीजिए कि ये थ्री में जुड़ा है, ओके, थ्री में जुड़ा है तो थ्री से फिर पावर यहाँ आएगा, फिर यहाँ से यहाँ जाएगा, और फिर यहाँ से अगर थ्री में ये भी जुड़ा है, बीच वाला टर्मिनल थ्री में जुड़ा है, तो फिर बीच वाले से पावर होके हमारा उस लाइट को जाएगा, जो कि लाइट जलने लगेगी। अगर हमें अब इसे अगर हमें ऑफ़ करना है, वहाँ से हमने वन में लगाया, वन के तरफ टच किया, टच हुआ, जिस किसी भी तरह से अगर हमने पुश किया, पुश करने से वन में अगर टच हुआ तो हमारा लाइट ग्लो हुआ, लाइट जला। मान लो हम दूसरे स्थान पे पहुँचे, ये हमारा स्थान नंबर वन है, अगर हम दूसरे स्थान पे पहुँचे और हमें चाहिए कि हम उस लाइट को ऑफ़ करना है, हमें उस लाइट को ऑफ़ करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें करना क्या पड़ेगा, ये जो थ्री से हम देख रहे हैं, थ्री से टच है, तो जिस भी सिचुएशन में रहेगी स्विच, जैसी भी सिचुएशन में रहेगी, हम उसे पुश करके उसे, उसके विपरीत सिचुएशन में ला देंगे। तो तब हमारा क्या होगा कि ये वन से टच हो जाएगा, थ्री के बजाय वन से टच हो जाएगा। जब वन से टच हो जाएगा तो पावर इसमें आएगी, इस वायर में, ओके। इस वायर में आके चूँकि हमारा यहाँ पर अभी भी थ्री से टच है तो लाइट ऑफ हो जाएगी।
अब अगर हमें यहाँ पे आके फिर से उसको ऑन करनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको थ्री, अगर ये थ्री में टच है तो हम उसके विपरीत उसे हम पुश करेंगे बटन को, टू वे स्विच को, ताकि ये टू और वन टच हो जाए भीतर से। तब हमारा क्या होगा, लाइट जलने लगेगा। गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ रहा होगा। हाँ, और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि इस फ़ोटो को आप अलग से अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करें तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगा, आप प्लीज़ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके अच्छे से समझ सकते हैं, देख सकते हैं, बार-बार अपने अनुसार उसे परख सकते हैं, देख सकते हैं, देख के समझने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन मुझे तो पूरा विश्वास है आपको जिस तरह से मैंने बताया आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर ये वीडियो समझ में आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए गाइस, क्योंकि आप अगर लाइक करेंगे ना मेरा उत्साह बढ़ेगा, मैं आपके लिए और आगे वीडियो बनाता रहूँगा। और प्लीज़ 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 अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay guys, thanks for watching.